Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास लेके आई हूँ। तो देखिए, आज की इस क्लास में हम जीके जीएस एंड उत्तराखंड के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस आपके आगामी R O R O exam and other Uttarakhand exam के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए, इस क्लास में काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आप सभी को दिए जा रहे हैं, साथ ही साथ क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी इसी क्लास में ही बताए जा रहे हैं, जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप सभी लोग हमारी इस क्लास में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। चलिए आज की इस क्लास को हम स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच जाए। आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी study with aim के नाम से ही बना हुआ है। टेलीग्राम ग्रुप पर रात को आठ बजे क्विज का भी आयोजन किया जाता है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स भी आप सभी को टेलीग्राम ग्रुप पर ही प्रोवाइड की जाती हैं, तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन में आपका पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान कहाँ स्थित है? तो देखिए, उत्तराखंड सेवा निधि एवं पर्यावरण शिक्षा संस्थान ये आपका कहाँ पर स्थित है? अल्मोड़ा में स्थित है। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है आपका यहाँ पर। और देखिए, इसके अलावा और संस्थान भी है अल्मोड़ा जनपद में, जैसे कि हो गया आपका गोविंद वल्लभ पंत हिमालय पर्यावरण संस्थान जो कि अल्मोड़ा में स्थित है। इसके अलावा रक्षा कृषि शोध संस्थान ये भी आपके अल्मोड़ा में स्थित है। पूछा जा सकता है कौन सा संस्थान कहाँ पर है। लोक कला संस्थान की स्थापना भी अल्मोड़ा में ही की गई है, तो इन पॉइंट्स को आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोक्सा बिरादरी पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है? तो देखिए, बोक्सा बिरादरी पंचायत जो है यहाँ पर सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है ये बताना है। तो करेक्ट आंसर है आपका तखत या फिर तख्त इसको कहा जाता है। तो बोक्सा बिरादरी पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी होता है तखत। बोक्सा जनजाति में बिरादरी पंचायत होती है जो न्याय व कानून व्यवस्था के लिए उत्तरदायी है। और देखिए, बिरादरी पंचायत में कितने सदस्य होते हैं? पांच सदस्य होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। बिरादरी पंचायत में पांच सदस्य हैं और इस पंचायत का सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है? तखत होता है। तखत के नीचे एक मुंसिफ, एक दरोगा व दो सिपाही होते हैं। बिरादरी पंचायत के जो सभी सदस्य हैं ये वंशानुगत होते हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आप सभी को कोई भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में अपना डाउट क्लियर करवा सकते हैं क्वेश्चन पुट अप करके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देहरादून का सुल्तान किसे कहा जाता है? देखिए, देहरादून का सुल्तान कहा जाता है महावीर त्यागी को। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कुमाऊं के किस क्षेत्र को मानसखंड में शैल देश कहा गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो देखिए, कुमाऊं का ये क्षेत्र है गंगोलीहाट क्षेत्र, जिसे मानसखंड में कहा गया है शैल देश। देखिए, गंगोलीहाट किस जनपद में स्थित है पूछ लिया जाए तो याद रखिएगा पिथौरागढ़ जनपद में। पिथौरागढ़ जनपद में आपका स्थित है गंगोलीहाट और सरयू व राम गंगा नदी के बीच स्थित है गंगोलीहाट और यहाँ मनकोटी राजाओं का शासन रहा। मनकोटी राजाओं के बारे में जानवी नौला के एक लेख में मिलता है और देखिए मानस खंड में गंगोलीहाट के लिए क्या कहा गया है? शैल देश शब्द कहा गया है। अगला देखेंगे भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ये वर्ष 1972 में लागू हुआ। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम वर्ष 1972 भारत सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में इस उद्देश्य से पारित किया था कि वन्य जीवों के अवैध शिकार तथा उसके हाड़ मांस और खाल के व्यापार पर रोक लगाई जा सके और इसे वर्ष 2003 में संशोधित किया गया और इसका नाम भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 2002 रखा गया, जिसके तहत इसमें दंड तथा जुर्माना जो है इसे और भी कठोर कर दिया गया। और देखिए, ऐसे ही आपसे पूछ लिया जा सकता है कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ या कब पारित किया गया। तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया आपके 1986 में, वर्ष 1986 में। ये भी आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है आयोग के द्वारा। और आपसे पूछ लिया जाए प्रोजेक्ट टाइगर कब लाया गया, तो देखिए प्रोजेक्ट टाइगर जो है इसकी शुरुआत की गई थी 1973। तो ये भी आपका महत्वपूर्ण पॉइंट है, नोट डाउन कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में रखा गया है? देखिए राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 171 में रखा गया है। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। राज्य विधान परिषद का प्रावधान यानी कि विधान परिषदों की जो संरचना है ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद 171 में है। अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर एक के अनुसार राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की कुल संख्या उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं होगी, परंतु किसी राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की संख्या किसी भी दशा में 40 से कम नहीं होगी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? देखिए भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान स्थित है आपके नागपुर में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राज्य पूछ लिया जाए तो आपका हो जाएगा कौन सा राज्य? महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र राज्य में ये स्थित है। और इसकी स्थापना की बात की जाए भारतीय कपास अनुसंधान संस्थान की, तो इसकी स्थापना वर्ष 1976 में की गई। यह संस्थान भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अधीन कार्य करता है और यह संस्थान कपास के दीर्घकालिक अनुसंधान को बढ़ावा देता है। अगला क्वेश्चन है आपका, आसवान बांध किस नदी पर स्थित है? देखिए आसवान बांध ये स्थित है आपके इनमें से नील नदी पर। ऑप्शन थर्ड बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रम्माण उत्सव को विश्व प्रसिद्धि दिलाने में किसकी भूमिका थी? देखिए रम्माण उत्सव जो है इसे विश्व प्रसिद्धि दिलाने में भूमिका थी कुशल सिंह भंडारी की। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए रम्माण उत्सव जो है ये कहाँ पर मनाया जाता है? चमोली में मनाया जाता है, आप सभी को पता होगा। चमोली में कहाँ पर मनाया जाता है पूछ लिया जाए, गांव पूछ लिया जाएगा तो भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन को हर तरीके से आपको अच्छे से पढ़ना है ताकि आयोग आपसे कोई भी क्वेश्चन पुटअप करे तो आप बिल्कुल ही करेक्ट करके आए वहाँ पे। देखिए रम्माण उत्सव जो है ये चमोली के जोशीमठ ब्लॉक के सलूट गांव में, सलूट गांव में मनाया जाता है। अप्रैल महीने में यह उत्सव मनाया जाता है और 11 से लेकर 13 दिनों तक यह उत्सव मनाया जाता है। 2 अक्टूबर 2009 को रम्माण उत्सव को यूनेस्को ने विश्व धरोहर घोषित किया था। ये ध्यान रखेंगे, विश्व धरोहर है ये रम्माण उत्सव जो है, ये आपको याद रखना है। और 2009 में से यूनेस्को ने विश्व धरोहर घोषित किया। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में सर्वप्रथम गंधक की खोज कब की गई? उत्तराखंड राज्य में सर्वप्रथम गंधक की खोज हुई थी 1957 में, वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में, यानी कि ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। राज्य में सर्वप्रथम गंधक की खोज उन्नीस सौ सत्तावन में कहाँ पर की गई थी? चमोली में की गई थी। चमोली के रूपगंगा घाटी में इसकी खोज की गई सर्वप्रथम। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना निम्न में से कहाँ पर हुई थी? अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना हुई थी देहरादून में। और देखिए अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना कब हुई पूछ लिया जाए तो अखिल गढ़वाल सभा की स्थापना 10 फरवरी 10 फरवरी उन्नीस सौ बावन को देहरादून में हुई। और इस सभा के अध्यक्ष कौन थे? विशंबर दत्त चंदोला। विशंभर दत्त चंदोला इसके अध्यक्ष थे। देखिए गढ़वाल में हिंदी पत्रकारिता का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो देखिए गढ़वाल में हिंदी पत्रकारिता का भीष्म पितामह कहा जाता है विशंबर दत्त चंदोला को। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अलकनंदा मंदाकिनी नदी के संगम पर कौन सा मंदिर स्थित है?
देखिए, अलकनंदा और मंदाकिनी का जो संगम होता है ये होता है आपका कहाँ पर? रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग जो है ये आपके पंच प्रयागों में से एक है और यहाँ पर संगम होता है अलकनंदा और मंदाकिनी का। रुद्रप्रयाग में स्थित है चामुंडा देवी का मंदिर। भारतीय वित्त आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? भारतीय वित्त आयोग की जो स्थापना हुई थी ये हुई थी आपके 1951 में, वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में। भारतीय वित्त आयोग का गठन एक संवैधानिक निकाय के रूप में अनुच्छेद 280 के अंतर्गत किया जाता है। ये देखेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत इसका गठन किया जाता है एक संवैधानिक निकाय के रूप में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है और यह एक अर्धन्यायिक संस्था होती है। इसका गठन भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, ब्लैक पैगोडा के नाम से विख्यात मंदिर कौन सा है? देखिए, ब्लैक पैगोडा के नाम से विख्यात मंदिर है यहाँ पर कोणार्क मंदिर। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर है। कोणार्क सूर्य मंदिर आपके कहाँ पर स्थित है? ओडिशा राज्य में स्थित है। कोणार्क सूर्य मंदिर पूर्वी ओडिशा के पवित्र पुरी शहर के पास स्थित है। पुरी शहर के पास यह मंदिर स्थित है और इसका निर्माण राजा नरसिंह देव प्रथम द्वारा कब करवाया गया था? तेरहवीं शताब्दी यानी कि 1238 से बारह ईस्वी में किया गया था। राजा नरसिंह देव प्रथम द्वारा इस मंदिर का निर्माण कराया गया और यह गंग वंश के वैभव, स्थापत्य, मजबूती और स्थिरता के साथ साथ ऐतिहासिक परिवेश का प्रतिनिधित्व भी करता है। अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए किस वंश से यह मंदिर संबंधित है तो आपको याद रखना है गंग वंश से। गंग वंश से इस मंदिर का संबंध है और इसे यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल भी घोषित किया गया है। कब किया गया ये भी पूछा जा सकता है आप लोगों से, तो 1984 याद रख लीजिए। 1984 में यूनेस्को द्वारा कोणार्क सूर्य मंदिर को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया। अगला है तेल और प्राकृतिक गैस निगम का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? देखिए, तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी कि इन शॉर्ट इसको ONGC बोला जाता है, ONGC। तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर स्थित है ये बताना है। तो दिए गए ऑप्शन में आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा देहरादून। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए, तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ONGC 23 जून उन्नीस सौ तिरानवे से प्रारंभ हुई एक भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र की पेट्रोलियम कंपनी है और इसे फॉर्चून ग्लोबल 500 द्वारा 335वें स्थान पर रखा गया है और यह भारत में कच्चे तेल के कुल उत्पादन में इकहत्तर प्रतिशत और गैस के उत्पादन में इक्यासी प्रतिशत का योगदान करती है और इसे 14 अगस्त 1956 को एक आयोग के रूप में स्थापित किया गया था। ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया, ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो जिन लोगों को आंसर आ रहा है इसका, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। जिन लोगों को आंसर नहीं आ रहा है मैं बता देती हूँ, नोट डाउन कर लीजिए। देखिए, अलका मित्तल, अलका मित्तल जो हैं ये ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी, ये आपको याद रखना है। आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, सेशन आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पर्वतीय राज्य परिषद का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? ये भी आपका काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए, पर्वतीय राज्य परिषद का जो गठन है ये किया गया किसकी अध्यक्षता में? दया कृष्ण पांडे की अध्यक्षता में। ऑप्शन फोर्थ बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए, चौबीस पच्चीस जून, चौबीस से पच्चीस जून उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में रामनगर सम्मेलन में पर्वतीय राज्य परिषद का गठन किया गया और इसके अध्यक्ष दया कृष्ण पांडे थे। वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर की अगर हम बात करते हैं तो वर्ष 1973 में पर्वतीय राज्य परिषद का पुनर्गठन किया गया, जिसके तहत दो सांसदों, दो सांसद कौन-कौन थे? एक तो थे प्रताप सिंह नेगी, दूसरे थे नरेंद्र सिंह बिष्ट। तो दो सांसदों को इसमें शामिल किया गया। और देखिए, आप लोगों से एक क्वेश्चन इससे रिलेट करके और पूछा जा सकता है, पर्वतीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? तो देखिए, पर्वतीय राज्य परिषद और पर्वतीय विकास परिषद ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। पर्वतीय विकास परिषद अगर आपसे पूछ लिया जाता है तो पर्वतीय विकास परिषद का जो गठन हुआ था ये वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। क्यों हुआ था? उत्तर प्रदेश सरकार ने क्षेत्र के विकास के लिए इस परिषद का गठन किया था, पर्वतीय विकास परिषद का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वसुंधरा जलप्रपात किस जिले में स्थित है? वसुंधरा जलप्रपात है आपके चमोली जिले में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। चमोली के माणा गांव के पास अलकनंदा नदी पर, अलकनंदा नदी पर स्थित है वसुंधरा जलप्रपात। और इस जलप्रपात की ऊंचाई पूछ ली जाए तो 112 मीटर इसकी ऊंचाई है, ये याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, तिल्लाना किस नृत्य की प्रस्तुति शैली है? देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका, आयु के द्वारा इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं नृत्य से। तो देखिए तिल्लाना जो है ये भरतनाट्यम की प्रस्तुति शैली है। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। भरतनाट्यम के तिल्लाना शैली में नारी सौंदर्य का प्रदर्शन किया जाता है और भरतनाट्यम प्राचीन नृत्यों में से एक है। भरतनाट्यम जो है ये किस राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है पूछ लिया जा सकता है। तो देखिए यह तमिलनाडु, तमिलनाडु राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। और बात करते हैं कथक की, तो कथक जो है ये मूलतः उत्तर भारत का शास्त्रीय नृत्य है। ओडिसी आपका उड़ीसा का प्राचीन नृत्य है और ये पूर्णतः आराधना का नृत्य है। और कुचिपुड़ी नृत्य जो है ये आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश राज्य का नाट्य नृत्य है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड युवा परिषद का गठन कब हुआ था? देखिए उत्तराखंड युवा परिषद का जो गठन किया गया ये कब किया गया बताना है। जिन लोगों को आंसर आ रहा है आप कमेंट करके बताएं कमेंट सेक्शन में। उत्तराखंड युवा परिषद का गठन हुआ था वर्ष 1976 में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कानपुर निम्न में से किस नदी के किनारे स्थित है? देखिए कानपुर स्थित है आपके गंगा नदी के किनारे। ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और देखिए तापी नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है पूछ लिया जाए तो तापी नदी के किनारे स्थित है आपका सूरत। इसके अलावा हुगली नदी के किनारे है आपका कलकत्ता शहर। साबरमती नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है पूछ लिया जा सकता है। तो साबरमती के किनारे कौन सा शहर स्थित है? अहमदाबाद जो है ये साबरमती नदी के किनारे स्थित है। तो ओके गाइज, आज के सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।